बिग बॉस के घर के अंदर एक बार फिर हुआ है बड़ा झगड़ा। ये झगड़ा एक बार फिर से मंडली और Priyanka के बीच हुआ है, लेकिन इस बार वजह बनी है अर्चना। क्या हुआ ऐसा हम आपको बताएँगे TV Dhamaka पर। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। आप जानते ही हैं कि घर के अंदर जिस तरीके से लगातार इक्वेशंस बदल रही हैं, उसके बाद अब घर के अंदर आज सुबह से झगड़े देखने को मिल रहे हैं। Shiv ने एक बार फिर से Priyanka को लेकर बहुत कुछ कह दिया है। Shiv ने साफ-साफ अब ओपनली उसे चैलेंज कर दिया है और अपनी मंडली को भी बोलते हुए नजर आए कि अब मुझे रोकने की ज़रूरत नहीं, बहुत हो गया है, दो हफ्ते से मैं ये सब कुछ सुन रहा हूँ और मैं अब और ज़्यादा बर्दाश्त नहीं करने वाला। वो ये भी कहते नजर आए कि मुझे नहीं समझ में आता कि ये शेमड़ी अपने आप को समझती क्या है। ये जो है लगातार अपने मुद्दे बनाती है, वुमन कार्ड खेलती है, जबकि इसके वुमन कार्ड को लेकर मैं कई बार बोल चुका हूं कि तू ये सब कुछ बंद कर दे। वो ये भी बोलते नजर आए कि ये लोग जो हैं कभी भी अकेले नहीं खेले, लेकिन हमारी इमेज को गलत दिखाने के लिए अकेले अकेले की रट लगाकर बैठे हुए हैं। Shiv ने साफ-साफ अपनी मंडली को कह दिया है कि अब कोई भी Priyanka के ना ही नज़दीक जाएगा और ना ही उससे बात करेगा। इतना ही नहीं, Shiv ने ये भी कहा कि अब इसकी हर बात का जवाब सिर्फ और सिर्फ मैं ही दूंगा। तो आपको क्या लगता है कि क्या वाकई में एक बार फिर से घर के अंदर Shiv और Priyanka के बीच में बड़ी टसल देखने को मिलेगी? आपको क्या लगता है कि क्या इस सारे मुद्दे में Priyanka सही है या Shiv? आप क्या कहेंगे, कमेंट करके ज़रूर बताएं।